Hello friends, welcome to Studykar. दोस्तों 30 सितंबर 2022 को सड़सठवीं बीपीएससी की परीक्षा हुई है, यानी प्री का एग्जाम हुआ है। तो इसका जो सेट सी है उसकी आंसर की को हम देखने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, हम पूरी तरह से विश्लेषण नहीं करेंगे, केवल इसके जो राइट आंसर हैं उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आप इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। यह इसका पार्ट फर्स्ट होगा, इसके बाद हम इसका सेकेंड पार्ट भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले पार्ट फर्स्ट के आंसर देखते हैं और फिर इसके बाद पार्ट सेकंड में आंसर देखेंगे। तो पार्ट फर्स्ट में हम 75 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में पंचायत व्यवस्था नहीं है? राइट आंसर होगा उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन सही है। प्रत्येक राज्य में लोकसभा की सीटों का निर्धारण परिसीमन आयोग द्वारा किया जाता है। इस परिसीमन को किस वर्ष तक रोक दिया गया है? तो 2026 तक रोक दिया गया है। अगला प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय एक क्या है? तो इसका सही जवाब हुआ उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन इसके सही हैं। अगला प्रश्न है, पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए राज्य सरकार प्रत्येक पांच सालों के लिए क्या गठित करती है? तो वह एक वित्त आयोग का गठन करती है। अगला प्रश्न है, सामुदायिक विकास का उद्देश्य क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ई, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन जो है इसके राइट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, 2022 के भारत के सोलहवें उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में कितने सदस्य हैं? 788 सदस्य हैं। भारत का राष्ट्रपति कितनी बार पुनः चुनाव के लिए पात्र होता है? तो कितनी भी बार वह पुनः चुनाव के लिए पात्र होता है। लोकसभा में सामान्यतः कितने सत्र होते हैं? तो लोकसभा में सामान्यतः तीन सत्र होते हैं। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो श्री एम सी सेतलवाद जो थे वो प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष थे। भारत में यदि एक राज्य एक चुनाव लागू किया जाता है तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संशोधन की आवश्यकता होगी? तो ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो गया हो जाएगा, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन सही है। वस्तु वर्गीकरण और समूहों के अनुसार विश्वव्यापी निर्यातों में भारत का हिस्सा 2018 में कितना था? तो क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर होगा एक दशमलव सात प्रतिशत। कितना होगा? एक दशमलव सात प्रतिशत। चतुर्थ अग्रिम अनुमान के अनुसार साल 2020-21 में भारत में गेहूं का कुल उत्पादन कितना है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी एक सौ नौ दशमलव पांच मिलियन टन।
जीवंत ग्राम कार्यक्रम के संबंध में कौन सा कथन सही है, यानी सही कथन का चयन करना है। तो तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक ऑप्शन इसके राइट हैं। अगला प्रश्न है, बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार कौन सा कथन गलत है? तो गलत कथन का चुनाव करना है तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बिहार में प्राथमिक क्षेत्र में 2.8 प्रतिशत की दर से वृद्धि हुई है। अगला प्रश्न है पंद्रहवां, शहरीकरण के बढ़ते स्तर के अनुसार बिहार के निम्न जिलों का सही क्रम बताइए। तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number C, Nalanda, Munger और पटना। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए राजकोषीय घाटा बिहार के जीएसडीपी का कितने प्रतिशत होने का अनुमान है? तो जो सोलहवां क्वेश्चन है इसका सही जवाब होगा तीन दशमलव चार सात प्रतिशत। वह विकल्प चुनिए जो बिहार की सात निश्चय भाग टू योजना का हिस्सा नहीं है, सभी के लिए वायु मार्ग। अगला प्रश्न है, प्रति व्यक्ति आय में अवरोही क्रम में बिहार राज्य के जिलों का सही क्रम चुनिए। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नवादा, किशनगंज, पूर्वी चंपारण, अररिया और शिवहर। अगला प्रश्न है, एनएसएसओ के अड़सठवें दौर के आधार पर गरीबी अनुमानों के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो हमें जो गलत ऑप्शन है यानी कि गलत कथन है उसका चयन करना है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी भारत की तैंतीस दशमलव तीन तीन पांच प्रतिशत जनसंख्या गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करती है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा भारत में सूक्ष्म उद्यम को आंशिक रूप से परिभाषित करता है? तो इसका सही जवाब होगा संयंत्र और मशीनरी या उपकरणों में एक करोड़ रुपए से अधिक निवेश नहीं है। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के बारे में कौन सा कथन गलत है? सही ऑप्शन होगा इसका उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन इसके सही हैं। दोस्तों जो बाईसवां क्वेश्चन है इसका राइट आंसर अभी निश्चित नहीं है, तो इसको बाद में कमेंट में पिन कर दिया जाएगा जब इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पेंशन योजना से संबंधित कथन चुनिए। तो सही कथन चुनना है राष्ट्रीय पेंशन योजना से संबंधित, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी एनपीएस को पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण द्वारा विनियमित किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन भारत के बजट 2022-23 की प्राथमिकताओं में सम्मिलित नहीं है? तो 24वें क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी विनिवेश।
वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत के टैक्स में जीडीपी अनुमान क्या था? तो जीडीपी अनुमान क्या था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत। क्या हो जाएगा पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस ने निकोबार द्वीप को क्या नाम दिया था? तो उन्होंने उसको स्वराज द्वीप नाम दिया था। फरवरी 1922 में पुलिस चौकी में आग लगाने की घटना से संबंधित चोरी चोरा किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। खुदीराम बोस ने किस स्थान पर किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था? तो मुजफ्फरपुर में। आजाद दस्ता बिहार में किस आंदोलन के दौरान सक्रिय रहा है? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। अगला क्वेश्चन है, 1946 में गठित अंतरिम सरकार में मंत्रिमंडल में श्रम विभाग किसे सौंपा गया था? तो जगजीवन राम को सौंपा गया था। अगला प्रश्न है, 1942 में किस त्योहार के अवसर पर जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से निकल भागे थे? तो वो दशहरा का जो अवसर था उसमें वो जेल से निकल भागे थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति कब चुना गया था? तो उन्हें सभापति कब चुना गया था? राइट आंसर हो जाएगा दिसंबर 1946 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु कहाँ हुई थी? ग्वालियर में हुई थी। बंगाल विभाजन के विषय में कौन किसने कहा था विभाजन हमारे ऊपर बम की तरह गिरा है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन सही है। सरदार ऊधम ने किसे मारा था? तो उन्होंने जनरल डायर की हत्या की थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, बारदौली सत्याग्रह का सफल नेतृत्व किसने किया था? तो ये वल्लभ भाई पटेल ने किया था। इनमें से 1946 में भारत भेजे गए कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था, तो रैमजे मैकडोनाल्ड जो था वो कैबिनेट मिशन का हिस्सा नहीं था। प्रसिद्ध गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता 1931 में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस सत्र में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पारित किया था? तो लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पारित किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में। अब ये दोस्तों आपके मैथमेटिक्स के कुछ सवाल हैं, तो केवल हम इसके आंसर देखेंगे कि इसका आंसर क्या है, सॉल्व नहीं करेंगे। ठीक है दोस्तों, इकतालीसवां क्वेश्चन जो है उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बयालीस का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। तैतालीस का जो सही जवाब होगा, यानी तैतालीसवां जो क्वेश्चन है उसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। और चवालीसवां क्वेश्चन है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका सही जवाब हो जाएगा। पैंतालीसवां क्वेश्चन जो है तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 28 किलोग्राम। फिर है छियालीसवां क्वेश्चन, तो छियालीसवें क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। सैतालीसवें क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। अड़तालीसवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और इसी प्रकार से उनचासवां क्वेश्चन जो है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और पचासवें क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब चलिए अब हम साइंस के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अभी इससे पहले मैथमेटिक्स के क्वेश्चन के केवल आंसर बताए हैं, उनको सॉल्व नहीं किया है। अब हम साइंस के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। उत्कृष्ट धातुओं के संदर्भ में निम्न वाक्यों पर विचार कीजिए, यानी उत्कृष्ट धातुएं प्रकृति में शुद्ध रूप में होती हैं। यूरेनियम तथा सीसा, सीसा उत्कृष्ट धातु के उदाहरण हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा, तो कौन सा कथन सही है, तो इसका सही जवाब होगा क्या, ऑप्शन नंबर ई, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। शुद्ध जल में नमक को घोलने से जल का क्वथनांक बढ़ जाता है एवं जल का हिमांक घट जाता है। अगला है, जल में जब मिथाइल अल्कोहल डालते हैं तो जल का क्वथनांक घट जाता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी एक और दो दोनों कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, बायोगैस का निम्न में से कौन सा अवयव प्रमुख है? तो बायोगैस का प्रमुख अवयव क्या है, मीथेन है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस रसायन के कारण पटाखा फूटने से चमकदार लाल रंग दिखाई देता है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रांसियम। अगला प्रश्न है, लवणता युक्त वातावरण प्रेमी पौधे को क्या कहते हैं? तो लवण मृदोद्भिद बोला जाता है। कवक पौधों में नहीं पाया जाता है, तो कवक पौधों में पर्णहरित नहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न है, परागण की सुपरिभाषा है, यानी परागण की क्या परिभाषा होगी? तो जो क्वेश्चन संतावन में है तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी परागण का पराग केसर से क्लोम छिद्र तक स्थानांतरित होने की क्रिया को हम परागण बोलते हैं। अगला प्रश्न है, पौधे अपना पोषक तत्व मुख्यतः किससे प्राप्त करते हैं? तो पौधे, पौधे जो हैं वो अपना पोषक तत्व जो है वो किससे प्राप्त करते हैं? तो वो मृदा से प्राप्त करते हैं। Pine, fir, spruce, cedar, larch और साइप्रस आदि मशहूर लकड़ी उत्पादक पौधों में से हैं। बहुत से भारत के पहाड़ी क्षेत्रों में भी पाए जाते हैं। ये सभी क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अनावृतबीजी कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है? तो सही जोड़े को बताना है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी मलेरिया क्लोरोक्वीन दवा का इसमें उपयोग किया जाता है। ठीक है, क्लोरोक्वीन जो दवा है इसका उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, लाल रक्त कणिका विहीन जंतु है, तो आंसर है इसका केंचुआ। कार्बोहाइड्रेट में अपघटन के उपरांत अंतिम रूप से क्या बनता है? तो कार्बोहाइड्रेट के अपघटन के उपरांत अंतिम रूप से क्या बनता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से सही उत्तर इसके सही हो जाएंगे। अधिकतर एंजाइम्स होते हैं, तो अधिकतर एंजाइम्स क्या होते हैं? तो तिरसठवें नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा प्रोटीन होते हैं। अगला प्रश्न है, किस वैज्ञानिक या चिकित्सक ने पहली बार टीकाकरण की शुरुआत की थी? तो एडवर्ड जेनर ने टीकाकरण की शुरुआत की थी। वॉशिंग मशीन का कार्यकारी सिद्धांत क्या है? तो वॉशिंग मशीन का जो कार्यकारी सिद्धांत है वो है अपकेंद्रण। क्या है? अपकेंद्रण। प्रकाश की गति निम्न में से किस माध्यम में न्यूनतम होगी? तो प्रकाश की गति किस माध्यम में न्यूनतम होगी? तो इसका आ, सही उत्तर क्या हो जाएगा छियासठवें नंबर क्वेश्चन का, कांच या सीसा में। ठीक है, निम्न में से कौन सी सदिश राशि नहीं है? तो सड़सठवें नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला प्रश्न है, यदि धरती की घूमने की गति या घूर्णन बढ़ा दिया जाए तो भूमध्य रेखा पर पिंड का वजन क्या होगा? तो पिंड का वजन क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उसका वजन घट जाएगा। गति को सर्वप्रथम किसने परिभाषित किया था? तो गति को सर्वप्रथम किसने परिभाषित किया था? गैलीलियो ने परिभाषित किया था। किसने? गैलीलियो ने परिभाषित किया था। किस नियम के अनुसार समान ताप और दाब पर सभी गैसों के निश्चित आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है? तो सत्तरवें नंबर क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा अवोगाद्रो के नियम के अनुसार। आपेक्षता का सिद्धांत इनमें से किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया था? तो आपेक्षता का जो सिद्धांत है वो दिया था अल्बर्ट आइंस्टीन ने। एक संवाहक के तापक्रम परिवर्तन के कारण इसमें विभव परिवर्तन होता है, इस घटना को क्या कहते हैं? तो बहत्तर नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी थॉम्सन प्रभाव। तिहत्तरवां नंबर क्वेश्चन जो है वो आवर्धक कांच में किस प्रकार का लेंस प्रयोग किया जाता है? तो आवर्धक कांच में जो लेंस प्रयोग किया जाता है वो उत्तल लेंस प्रयोग किया जाता है। तिहत्तरवें नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। चुंबकत्व का अनुचुंबकीय सिद्धांत निम्न में से किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? तो इसका सही जवाब होगा प्लेटिनम के द्वारा।
किसके द्वारा दोस्तों? प्लेटिनम के द्वारा। परमाणु के नाभिक में से मूल कण होते हैं, तो यानी कि परमाणु के नाभिक में कौन से मूल कण होते हैं? तो 75 का ए नंबर सही हो जाएगा, यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो ये थे 75 क्वेश्चन। इसके नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, यानी नेक्स्ट पार्ट में हम अगले 75 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, यानी उनके आंसर जानेंगे। ठीक है, तो आप नेक्स्ट पार्ट भी जरूर देखिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो दोस्तों वहां पर आप आ, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सर्च करना है Studykar. जैसे ही आप Studykar सर्च करेंगे तो आप हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे और फिर इसके बाद आपको हमारे एप्लीकेशन पर बहुत सारी पीडीएफ मिल जाएंगी, टेस्ट भी मिल जाएंगे। तो आप पीडीएफ और टेस्ट के लिए हमारा जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड कर लें। और इसके अलावा जो हमारा Telegram Channel है, ठीक है, तो टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां से आप बहुत सारी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे ऐप को और टेलीग्राम को जरूर आप ज्वाइन करें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तो आप उसको देखना मत भूलिएगा। जय हिंद।